नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ है और मैं इस वीडियो में आपसे हिस्ट्री, पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशंस के सवाल डिस्कस करने वाला हूं सिविल सर्विसेज 2017 के prelims के। ये डिस्कशन का पार्ट टू है, पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, उसमें बाकी के सभी टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। तो हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर से इस बार चौदह सवाल पूछे गए, अप्रॉक्सीमेटली उतना ही जितना हर बार रहता है। पॉलिटी से बाईस सवाल, ज़बरदस्त वापसी करी है पॉलिटी ने, पिछले दो सालों से काफ़ी कम सवाल पूछे जा रहे थे। और इंटरनेशनल रिलेशन से तीन सवाल हैं। तो ये प्योरली इंटरनेशनल रिलेशंस हैं। वैसे तो कई ऑर्गेनाइजेशंस पूछे गए हैं, लेकिन वो एनवायरनमेंट में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं वहाँ पे पार्ट वन में। तो डिस्कशन शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि StudyIQ ने अपने पेनड्राइव और टैबलेट कोर्स UPSC exam के लिए लॉन्च कर दिए हैं। अब आपको मेट्रो सिटीज़ में जाके पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर से इंडिया के सबसे चैलेंजिंग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। अगर आप ट्वेंटियथ जून यानी आज के दिन में अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं तो आप ये वाला कूपन यूज, यूज़ कीजिए UPSC फाइव के, आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फ्लैट डिस्काउंट इस पर मिलेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा ये सिर्फ ट्वेंटियथ जून तक वैलिड है। और ये कोर्स बनाया है भूमिका सैनी मैम, जिनकी UPSC में सिक्स सिक्सटी फोर रैंक है, डॉक्टर गौरव गर्ग और मैंने। तो हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर, पहला सवाल, भारत के इतिहास में डायआर्की क्या है? तो डायआर्की आपको सीधा क्लिक होना चाहिए उन्नीस सौ उन्नीस का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, और डायरेक्टली आप टिक कर सकते हैं चौथा option, division of subjects delegated to the provinces and two categories. तो यहाँ पे दो कैटेगरी में बांट दिया गया था सब्जेक्ट्स को, कुछ रखने रखे थे गवर्नर और उसकी काउंसिल के पास और बाकी कुछ दे दिए गए थे भारतीय, भारतीय लोगों को। तो ये था डायआर्की नाइनटीन नाइनटीन का एक्ट। आंसर है इसका डी। दूसरा सवाल, बोधिसत्व पद्मपाणि की जो पेंटिंग है वो कहाँ पे मिलती है? तो ये मिलती है हमें अजंता की गुफाओं में। ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना था कि बोधिसत्व पद्मपाणि, अब आप इसे तब पहचानेंगे जब आपने कल्चर पढ़ते वक्त साथ-साथ में चीज़ों को गूगल किया है, उनकी इमेजेस अपने दिमाग में बिठा ली हैं। वो कैसे होगा, ये देखिए, ये है Bodhisattva Padmapani. I am sure आपने कहीं ना कहीं ये फोटो देखी होगी, हिस्ट्री की किताबों पे बहुत फेमस फोटो है, कवर्स पे छापी जाती है। लेकिन आप ये तभी ध्यान रख सकते हैं जब आपने आर्ट एंड कल्चर को इमेजेस के साथ पढ़ा है। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आर्ट एंड कल्चर जब भी पढ़ें अपने साथ अपना, अ, फ़ोन या फिर जिस पे भी आप इंटरनेट एक्सेस करते हैं वहाँ पे इमेजेस देखते जाइए, फोटोज़, वीडियोज़, डांस अगर होता है तो कुचिपुड़ी कैसे होता है, भरतनाट्यम कैसे होता है, इन सभी का थोड़ा-थोड़ा एक-एक दो-दो मिनट का वीडियो देखिए या फिर फोटोज़ देखिए। फिर है कल्चर का एक क्वेश्चन कि कौन से, अ, फेस्टिवल किस कम्युनिटी में मनाए जाते हैं। तो चलिहा साहिब सिंधी, ये सही था। नंदराज याद यात्रा गोंड में नहीं है और वारी वरकारी संथाल में नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा वन ओनली।
तो ये जो चलिहा साहिब है ये उल्हासनगर, उल्हासनगर मुंबई के पास में एक जगह है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सिंधी पॉपुलेशन है, तो वहाँ पे ये मनाई जाती है, चलिहा साहिब का जो फेस्टिवल है ये मनाया जाता है। फिर नंद देवी जात राज यात्रा या फिर जात, ये उत्तराखंड में हर बारह साल में एक बार मनाई जाती है, एक यात्रा निकलती है। और वारी वरकारी ये है पंढारपुर, जहाँ पे विट्ठल भगवान जो कि विष्णु के अवतार होते हैं उनके लिए जो पिलग्रिम्स जाते हैं दर्शन करने, वो वारी वरकारी ये वहाँ पे फेस्टिवल होता है। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सी जगह सन टेम्पल के लिए, सूर्य मंदिर के लिए फेमस है? तो ऑप्शंस हैं अरसावली, अमरकंटक और ओमकारेश्वर। मेरे ख्याल से आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते थे ओमकारेश्वर को एलिमिनेट करके। आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए बारह ज्योतिर्लिंग हैं, ओके, ज्योतिर्लिंग होते हैं शिव भगवान के मंदिर, तो ये जो बारह शिवलिंग है इनमें ओमकारेश्वर काफ़ी फेमस है, मध्य प्रदेश में स्थित है। तो आप थर्ड ऑप्शन को एलिमिनेट करिए, आंसर आपका सीधा आ जाएगा वन। अब आपने भली ये अरासावली नाम की जो जगह है इसको कभी नहीं सुना हो, लेकिन ये आपका आंसर सही हो जाएगा। और अमरकंटक यहाँ पे कोई बहुत फेमस मंदिर नहीं है, यहाँ से तो नर्मदा नदी निकलती है। वैसे अरसावल्ली गांव जो है ये श्रीकाकुलम में है, आंध्र प्रदेश में। और एलिमिनेशन मेथड यूज़ कीजिए, ज्योतिर्लिंग एलिमिनेट कर दीजिए, तो आंसर है इसका ए वन ओनली। फिर ये क्रोनोलॉजी का सवाल है, मैं बार बार अपने लेक्चर्स में कहता हूँ हिस्ट्री के कि क्रोनोलॉजी पे ध्यान दीजिए, कौन से इवेंट पहले हुए कौन से बाद में हुए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना कि उनके साल। तो यहाँ पे कौन सा इवेंट सबसे पहले होता है? सबसे पहले होगी सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ इकतीस में, उसके बाद होगा क्विट इंडिया मूवमेंट उन्नीस सौ बयालीस, और फिर है mutiny in Royal Indian Navy, Rinn mutiny, तो ये उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी, ठीक है। तो इसका क्रम हो जाएगा तीन दो एक। तो ये था क्रोनोलॉजी का सवाल। फिर है which of the following was very important sea port in Kakatiya kingdom. ये बहुत ही घुमावदार सवाल था, इसमें कई लोग फंसे हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा डीप पूछा गया है, इतना डीप आपसे एक्सपेक्ट मैं पर्सनली नहीं करता हूँ कि स्टूडेंट्स इतना डीप जाके पढ़ें, बिकॉज कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। आप जितना समय इन इतनी सारी डायनेस्टीज़ हैं हिस्ट्री में, उनके अंदर जाकर आप बहुत ज़्यादा समय ख़राब करेंगे, आप दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ों पे, इकोनॉमी पे, Current Affairs पे ध्यान नहीं दे पाएंगे। तो यहाँ पे अब अगर आपने कभी पढ़ा है, आपको ये पढ़ा है तो आपको पता होगा, वरना आपको इसका पता चलने का कोई तरीका नहीं है। तो इसका आंसर है मोटुपल्ली। और मोटुपल्ली इसीलिए क्योंकि देखिए काकतीय किंगडम सबसे पहले तो याद रखना कि वरांगल में इसका कैपिटल था, आंध्र प्रदेश तेलंगाना का जो एरिया है वहाँ पे ये रूल करते थे, और दिल्ली सल्तनत ने इन्हें हराया था। याद कीजिए अलाउद्दीन खिलजी ने अपने डेक्कन कैंपेन भेजे थे। मार्को पोलो नाम का जो एक ट्रैवलर था, बहुत ही फेमस व्यक्ति है मार्को पोलो, और ये वेनिस से आया था, वेनेशियन था, तो इसने मोटुपल्ली विजिट किया था बारह सौ तिरानवे में। कुछ महीनों पहले बिजनेस स्टैंडर्ड नाम के अखबार में एक आर्टिकल आया था जिसमें कहा गया था कि मासूलीपट्टनम जो है वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्ट था। तो मासूलीपट्टनम की इंपॉर्टेंस वैसे मिडीवल टाइम्स के लेटर पीरियड में, यानी कि जब अंग्रेज़ आने शुरू हुए, दूसरी यूरोपियन कंपनीज आई, उस वक्त ज़्यादा बढ़ी थी।
काकतीय के समय में मोटुपल्ली है, क्योंकि जो हिस्ट्री की किताबें हैं वो मोटुपल्ली को बताती हैं इंपॉर्टेंट सी पोर्ट। ओके, तो मासूलीपट्टनम इसका आंसर नहीं है। कई लोगों को कन्फ्यूजन था, मासूलीपट्टनम भी वहीं पे है, ये सभी शहर पास में ही स्थित हैं, काकीनाडा, मो-, मोटुपल्ली, मछलीपट्टनम, तो ये बहुत ज़्यादा इनमें डिस्टेंस नहीं है, तो ये तीनों ऑप्शंस कंफ्यूजिंग थे, ठीक है। लेकिन मेरे ख्याल से ये सवाल छोड़ने के लिए था, करने के लिए नहीं था। बाकी आपकी नॉलेज पर डिपेंड करता है। अगला सवाल है, बटलर कमेटी 1927 का उद्देश्य क्या था? तो इस कमेटी का उद्देश्य था सीधे तौर पे कि जो अलग-अलग नेटिव स्टेट्स हैं, प्रिंसली स्टेट्स हैं, उनके और सरकार के बीच में रिलेशनशिप को डिफाइन करना। तो ये इसका आंसर है D, improve the relationship between government of India और इंडियन स्टेट्स। तो इसका उद्देश्य ये था कि पैरामाउंट पावर, ध्यान रखना पैरामाउंट पावर कहते थे ब्रिटिश को, पैरामाउंट यानी सबसे ऊपर, सबसे बड़ा, तो पैरामाउंट जो सबसे, सब उसके अधीन है, है ना। तो ये सारे प्रिंसली स्टेट्स ब्रिटिश के, ब्रिटिश के अधीन थे, लेकिन इनके बीच में एग्जैक्ट रिलेशनशिप को डिफाइन करने के लिए ये बटलर कमेटी आई थी, बटलर कमेटी को भेजा गया था। फिर सवाल आया है कि फाउंडर से, तो ये सोशल, सोशल और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं कुछ, तो इनमें पहला है ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन राधाकांत देव, ये बिल्कुल सही है, ये इसके पहले प्रेसिडेंट थे। फिर है Gajula Lakshminarasu Chetty, founder of Madras Mahajan, Mahajan Sabha, जी नहीं ये गलत था। और Surendranath Banerjee founder of Indian Association. तो ये सवाल इसलिए पूछा गया था क्योंकि ये तीनों कांग्रेस के प्रिकर्सर हैं। कांग्रेस जब बनी थी तो उससे पहले ये सभी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस थे जो एक्टिव थे। तो आपने इंडियन एसोसिएशन और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन तो ज़रूर पढ़ा होगा, इसके फाउंडर्स हो सकता है आपने इनके नाम नहीं ध्यान दिया, लेकिन सुरेंद्रनाथ बनर्जी तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडियन एसोसिएशन में। इसका आंसर है हमारा 1 एंड 3 ओनली, तो आंसर है बी। और ये सभी कांग्रेस के प्रिकर्सर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इसलिए ये सवाल वहाँ से ये सवाल आया है। अगला सवाल आता है, ये रिलीजन से रिलेटेड था, तो सौत्रांतिका और समितिया ये जैनिज्म के सेक्ट हैं, जी नहीं ये गलत है, ये जैनिज्म के नहीं, ये बुद्धिज्म के सेक्ट हैं। और दूसरा था Sarvastivadin held the constituents of phenomena were not wholly momentary but existed in forever in a latent form. तो ये एक फिलोसॉफी दी गई है सरस-, सर्वस्तिवदिन की, तो ये, ये फिलोसॉफी सही है। और ये दोनों बुद्धिज्म से रिलेटेड हैं, ये सर्वस्तिवदिन भी बुद्धिज्म का ही एक पार्ट है और सौत्रांतिका और समितिया भी इसी के हैं। तो इसका आंसर है 2 ओनली। ये सवाल ऋग्वैदिक आर्यन और इंडस वैली सिविलाइजेशन के बीच में पूछा गया है कि इनमें क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंसेस थे। तो जो इसका पहला पॉइंट है ये कहता है कि ये लड़ाई के लिए कोट ऑफ मेल और हेलमेट का इस्तेमाल करते थे, जबकि इंडस वैली में लड़ाई के हमें कोई एविडेंसेस नहीं मिले हैं कि लड़ाई के लिए इस्तेमाल करने वाली वस्तुओं के। तो ये बिल्कुल सही है, हमें नहीं मिले हैं। Indus valley people were peace loving, याद कीजिए शांतिप्रिय थे।
दूसरा, ऋग्वैदिक आर्यंस को गोल्ड, सिल्वर, कॉपर पता था, जबकि इंडस वैली को कॉपर और आयरन। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इन्हें आयरन नहीं पता था, आयरन का इस्तेमाल यहाँ नहीं है। अब ये जो तीसरा स्टेटमेंट है ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है। देखिए ये क्या कहता है कि ऋग्वैदिक आर्यंस ने डोमेस्टिकेट किए थे घोड़े, बिल्कुल सही, लेकिन इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों को घोड़े के बारे में बिल्कुल पता नहीं था, तो ये सेंटेंस गलत है। सूरकोटड़ा और लोथल में हॉर्स के एविडेंस मिले हैं। ओके, तो फिर इसमें सेंटेंस सही कौन सा है? वन ओनली। लेकिन यहाँ पे एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, इसका आंसर वन एंड थ्री भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि अब यूपीएससी इसे किस तरह से देखती है। अगर हम एकदम जनरलाइज्ड मैनर में बात करते हैं तो हाँ, घोड़ा इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट नहीं है, उसके बहुत एक या दो जगह ही एविडेंस मिले हैं, सिर्फ सूरकोटड़ा और लोथल में हमें मिलते हैं, वो भी टेराकोट, टेराकोटा के जो फिगरिन मिली है, तो मेनली घोड़ा उसमें नहीं है। तो अब ये देखना होगा कि यूपीएससी इसका आंसर क्या देता है। मेरे ख्याल से आंसर ये होना चाहिए ए वन ओनली, थ्री पूरी तरह से गलत है, लेकिन डाउटफुल है, शायद वन एंड थ्री भी हो सकता है। आप ये याद रखिएगा, आयरन इंडस वैली सिविलाइजेशन में नहीं है और हॉर्स ये लोथल और सूरकोटड़ा में इसके एविडेंसेस मिले हैं, ये दोनों गुजरात में साइट हैं। फिर है कल्चर से अगला सवाल, मणिपुरी संकीर्तन, इसके बारे में ये कौ-, कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं? तो पहला, ये सॉन्ग एंड डांस है, तो जी हाँ, ये सॉन्ग एंड डांस परफॉर्मेंस है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि cymbals are the only musical instrument. अब देखिए जहां भी ये ओनली शब्द आ जाता है ना, ओनली हंड्रेड परसेंट, वहां पे बिल्कुल सतर्क हो जाए, हो जाइए कि ओनली अगर पूछा है तो कुछ गड़बड़ है, उसमें दो बार तीन बार ध्यान से पढ़िए उसे। तो ये स्टेटमेंट गलत है, सिंबल नहीं, उसमें ड्रम्स भी इस्तेमाल होते हैं, सिर्फ सिंबल का इस्तेमाल नहीं होता। सिंबल क्या होता है, जो, अ, मेट, कॉपर या फिर मेटल की जो प्लेट्स होती हैं, छोटी-छोटी दो प्लेट जैसी होती हैं जिन्हें आपस में बजाकर आवाज़ निकाली जाती है। तो सिर्फ सिंबल नहीं, यहाँ पे ड्रम्स का भी इस्तेमाल होता है। और जी हाँ, मणिपुरी है तो लॉर्ड कृष्ण, वैष्णविज्म वहाँ पे काफ़ी पॉपुलर है, कृष्ण भगवान बहुत पॉपुलर हैं, तो इसीलिए वहाँ पे मणिपुरी डांस भी याद कीजिए, वहाँ पर भी लॉर्ड कृष्ण की स्टोरीज दिखाई जाती हैं, तो इसीलिए ये वन एंड थ्री बिल्कुल सही हैं, सेकंड गलत है। तो मणिपुरी संकीर्तन है, रिचुअल सिंगिंग, ड्रमिंग, ठीक है, ड्रम होते हैं यहाँ पे इस्तेमाल, और ये मंदिरों में किया जाता है या फिर घरों में भी मणिपुर में। और यहाँ पे कृष्ण की कहानियों को बताते हैं वैष्णव कम्युनिटी। ये 2013 में थोड़ा न्यूज़ में आया था क्योंकि तब इसे representative list of UNESCO intangible cultural heritage की लिस्ट में डाला गया था। ये एक लिस्ट होती है intangible cultural heritage of humanity, December 2013। तो अगर आप नोटिस करें तो वैसे ये साढ़े तीन साल पुरानी न्यूज़ है, लेकिन अब इतने पुरानी चीज़ें भी पूछे जाने लगी हैं। ओके, तो इसका मतलब है कि काफ़ी पुराने Current Affairs भी अब देखने पड़ेंगे, एक साल से काम नहीं चलेगा, कुछ कुछ पिछ-, पुराना, दो साल पुराना, तीन साल पुराना भी आ रहा है।
अगला क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन था, रैयतवारी सेटलमेंट से कौन रिलेटेड है। इसमें अगर आपको ये दो नाम नहीं भी पता है, अगर बस आपको इतना याद है कि कॉर्नवालिस ने क्या किया था, परमानेंट सेटलमेंट, तो आप इसे एलिमिनेट कर दीजिए, आपका आंसर डायरेक्ट आ जाएगा, वन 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 एलिमिनेटेड। तो अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो, वैसे ये नाम याद रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट हैं, ओके। लेकिन अगर आप कॉर्नवालिस भी एलिमिनेट कर दें तो आपका सवाल आ जाएगा। तो रैयतवारी, थॉमस मुनरो, अलेक्जेंडर रीड। तो आप मुझे अब लगे हाथ ये बताइए कि परमानेंट सेटलमेंट जो कॉर्नवालिस ने लागू किया था वो किस साल में लागू किया गया था, कमेंट्स में लिखिए। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि रैयतवारी किस साल में इंप्लीमेंट किया और कहाँ इंप्लीमेंट किया, लोकेशन बताइए, जगह कौन सी प्रेसिडेंसी में, ठीक है, कोलकाता, बंगाल वहाँ पे था या फिर मद्रास, बॉम्बे, जहाँ भी था, मुझे कमेंट्स में बताइए, ओके। रैयतवारी की लोकेशन, साल और परमानेंट सेटलमेंट का साल। अगला सवाल है ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ऑफ 1929। ये भी काफ़ी डीप और बहुत ही गहरे गोते लगाकर सवाल पूछा गया है। तो ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ऑफ 1929, इसमें देखिए ये था सिस्टम ऑफ ट्रिब्यूनल और बैन ऑन स्ट्राइक, ये इसका खास फीचर था, इसने स्ट्राइक्स पे बैन लगा दिया था। तो ये लाया गया था क्योंकि 1926 में काफ़ी हड़तालें हुई थी और उन हड़तालों से ब्रिटिश बहुत परेशान हो गए थे, इसीलिए उन्होंने ये ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट लेकर आए थे। तो ये भी बहुत डीप लेवल से पूछा गया था, मेरे ख्याल से ये थोड़ा टफ क्वेश्चन था हिस्ट्री का। अगला सवाल है फैक्ट्रीज एक्ट ऑफ 1881, ये पास किया गया था मजदूरों की तनख्वाह को फिक्स करने के लिए। तो क्या आपको लगता है कि अंग्रेज़ों ने इस तरह का कदम उठाया होगा कि मजदूरों की तनख्वाह फिक्स कर दी होगी? जी नहीं, ये इसलिए नहीं किया गया था और ट्रेड यूनियन भी बनाने की आज़ादी नहीं मिली थी इसमें, तो ये गलत है और ये वाला ऑप्शन सही है क्योंकि एन एम लोखंडे जो है ये पायनियर है लेबर मूवमेंट के, ट्रेड यूनियन का जो मूवमेंट है उसके जनक कहे जाते हैं भारत में, याद रखिएगा N M Lokhande trade union से। तो इसका आंसर है टू ओनली बी, तो ये है इसका आंसर। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट 1881, इसकी कुछ खास बातें देख लीजिए। पहली चीज़, 7 साल से कम उम्र के बच्चों को काम करना अलाउड नहीं है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के वर्किंग आवर्स फिक्स कर दिए गए और डेंजरस मशीन्स अगर कोई है, खतरनाक मशीनरी है तो उसे फेंसिंग करी जाएगी उसे। और वर्किंग कंडीशंस के लिए काफ़ी कुछ किया गया था, वर्किंग कंडीशंस सुधारने के लिए कई बातें इसमें लाई गई थी कि जैसे लंच ब्रेक मिलेगा थोड़ा सा आधे घंटे का, इस तरह के सुधार इसमें लाए गए थे। आप खुद ही सोचिए, क्या अंग्रेज़ इतने ज़्यादा, इतनी ज़्यादा लोगों की परवाह करते थे, मजदूरों की, भारत के मजदूरों की, कि वो तनख्वाह फिक्स कर देंगे? जी नहीं। और Lokhande is father of trade union. तो इसी के साथ हिस्ट्री के सवाल ख़त्म होंगे और अब मैं शुरू करूँगा पॉलिटी। पॉलिटी का पहला सवाल, लोकसभा में चुनाव लड़ने के लिए कौन नॉमिनेशन पेपर फाइल कर सकता है? क्या भारत में रहने वाला कोई भी व्यक्ति? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। भारत में कई सारे शरणार्थी रह रहे हैं, वो चुनाव थोड़ा ना लड़ सकते हैं। दूसरा ऑप्शन कि उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी का होना चाहिए। तो क्या आपने देखा है कई सारे नेता अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग एरिया में जाकर चुनाव लड़ते हैं? तो ये रिक्वायरमेंट, ये भी गलत है। ये ऑप्शन सही है। अगर आपका नाम भारत के किसी भी हिस्से में इलेक्टोरल रोल में है, आप रजिस्टर्ड वोटर हैं, तो फिर आप चुनाव लड़ सकते हैं। और ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। जहाँ भी एनी 100% मतलब फुल आता है, आप वहाँ पे दो बार पढ़िए उसे, थोड़ा सा चौकन्ने हो जाएं। तो एनी सिटीज़न तो वैसे भी नहीं हो सकता, जिनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस प्रूव हो चुके हैं, क्या वो चुनाव लड़ सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। तो ये गलत है।
इन स्टेटमेंट्स को कंसिडर कीजिए। पहला कहता है कि लोकसभा या विधानसभा के चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को 50% वोट पड़ने चाहिए। क्या ऐसा होता है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये गलत स्टेटमेंट है। हमारे यहाँ तो जो 30% 25% वोट लेकर आता है वो भी जीत जाता है। क्यों? क्योंकि हम फॉलो करते हैं first past the post system. पहले व्यक्ति को 30% प्रतिशत मिले और दूसरे को 25, तो 30 वाला जीत जाएगा। उससे मतलब नहीं है कि 50 चाहिए 51 चाहिए, ठीक है। उसके पास बाकी सबके बीच में सबसे ज़्यादा होने चाहिए। 5 लोग अगर चुनाव लड़े हैं तो 5 में सबसे ज़्यादा। सेकेंड स्टेटमेंट क्या कहता है कि according to the provisions laid down in constitution the speaker's post goes to majority party and deputy speaker to opposition. तो क्या स्पीकर का पद मेजॉरिटी पार्टी को जाता है, ये संविधान में लिखा है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं लिखा है। ये एक कन्वेंशन है, ये एक रीति बन चुकी है कि लोकसभा में जो रूलिंग पार्टी है उसी से स्पीकर बनाया जाएगा। जैसे सुमित्रा महाजन है, सुमित्रा महाजन भाजपा की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थी, चुनाव जीती, भाजपा की बहुत पुरानी मेंबर हैं, तो उन्हें चुन लिया गया स्पीकर के पद के लिए। तो ये आपसी सहमति से होता है। और डेप्यूटी स्पीकर किसे बनाया जाएगा? कोई भी ऑपोजिशन के पार्टी के किसी मेंबर को। तो ये आम सहमति से बनाया जाता है और ये एक रीति बन चुकी है, ये कोई लिखित कानून नहीं है इसका, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, इसका आंसर है D, neither one not two, ठीक है। ध्यान रखिएगा, कन्वेंशन है ये, ये कन्वेंशन है ना कि लिखा हुआ है संविधान में। राइट टू वोट एवं राइट टू बी इलेक्टेड, ये कौन सी राइट हैं? फंडामेंटल हैं? कहीं पे ना, इनका नाम मिलता है आपको फंडामेंटल में? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। नेचुरल राइट नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी नहीं है, क्योंकि संविधान में ऐसा नहीं लिखा है कि वोट डालना आपका अधिकार है, ये लीगल राइट है, ठीक है। कैसे हम देखेंगे? देखिए, ये डिराइव तो होती हैं संविधान से, आर्टिकल 326 अधिकार देता है, वोटिंग के बारे में बात करता है, लेकिन उस पर कानून आगे कौन सा बनाया गया? Representation of people act RPA 1951, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आरपीए 1951 में ये डिटेल दिया गया है कि कौन वोट डाल सकता है, कौन नहीं डाल सकता। तो कई सारी उसमें रिस्ट्रिक्शन है, है ना। तो रिस्ट्रिक्शन है जैसे नॉन रेजिडेंस, वहाँ पे नहीं रह रहे हैं, आपने अपना पता बदल लिया, अनसाउंडनेस ऑफ माइंड, आपकी दिमागी हालत ठीक नहीं है तो आप वोट नहीं डाल सकते, क्राइम और करप्ट और इलीगल प्रैक्टिस, तो ये रिस्ट्रिक्शंस कुछ रखी गई हैं। तो ये फंडामेंटल राइट नहीं है कि हर व्यक्ति का ये अधिकार है, ये मौलिक अधिकार नहीं है, ठीक है, ये लीगल राइट है। इन स्टेटमेंट को पढ़िए। Election commission of India is 5 member body, बिल्कुल गलत है, 5 मेंबर नहीं है, 3 मेंबर होता है। दूसरा statement, union ministry of home affairs decides the election schedule for conduct of general election और बाई इलेक्शन। तो क्या गृह मंत्रालय तय करता है? जी नहीं, इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी होती है, वो तय करता है, तो ये, ये भी गलत है। तीसरा, election commission resolves dispute relating to split merger. अगर कोई पार्टी टूट गई, दो पार्टी मिक्स मर्ज करके एक पार्टी बना रही हैं, तो उन्हें रिकग्निशन देने का जिम्मा किसका है? इलेक्शन कमीशन का। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। याद कीजिए समाजवादी पार्टी में उत्तर प्रदेश चुनाव के कुछ महीने पहले स्प्लिट हो गया था, तो वो आपको टीवी की तस्वीरें याद आनी चाहिए, कैसे दोनों गुटों के नेता जाके इलेक्शन कमीशन से मिलते थे, कहते थे कि हमें सिंबल दीजिए, हमारी पार्टी स्प्लिट हो गई है, क्योंकि वो अधिकार सारे स्प्लिट होने पे सिंबल वगैरह के किसके पास हैं? इलेक्शन कमीशन के पास हैं। तो हमारा आंसर है थ्री ओनली। और ये देखिए, ये हमारे तीन इलेक्शन कमिश्नर हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर है डॉक्टर नसीम जैदी, फिर श्री ए के ज्योति और ओम प्रकाश रावत, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, आप इसमें कंफ्यूज मत होना, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट साफ कहती है election commission which decides the schedule for elections. और ये देखिए क्या क्या उन्हें ध्यान रखना पड़ता है, सर्दियों का, गर्मियों का, मानसून, एग्रीकल्चर साइकिल, कि किसान खेतों में बिजी ना हो, ऐसे समय पे चुनाव रखे जाएं। तो चुनावों में दस चीज़ें सोचनी होती है और ये सारी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। और दो हज़ार सत्रह का समाजवादी पार्टी स्प्लिट का जो केस था। अगला सवाल थोड़ा सा एनालिटिकल है, इसमें आपको विश्लेषण करना है। बेसिक आपने पॉलिटी पढ़ी होगी सबने, तो जुडिशियल रिव्यू आपने ज़रूर पढ़ा है, तो उसमें ध्यान हमें ये रखना है कि दो ऑप्शंस जो कि कंफ्यूजिंग हैं थोड़े से, देखिए इसमें पहला और दूसरा ऑप्शन जो है दोनों थोड़े से मिलते जुलते हैं, लेकिन एक फ़र्क है। पहला ऑप्शन कहता है कि जुडिशियल रिव्यू में ये पावर आती है जुडिशरी के पास कि कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी ऑफ लॉज, यानी जो कानून बन रहे हैं लेजिस्लेचर में और उसके साथ साथ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, तो ये बिल्कुल सही है, दोनों के ऊपर उनका जुडिशियल रिव्यू का अधिकार है। दूसरे में कह रहा है सिर्फ कानून, तो ये वाला बेटर ऑप्शन है। और तीसरा ऑप्शन ये कह रहा है कि प्रेसिडेंट के पास जाने से पहले ही, तो उसके पहले तो जुडिशरी कुछ नहीं कर सकती, तो ये तो बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है। आंसर है हमारा ए। जुडिशियल रिव्यू क्या होता है? Process under which executive and legislative actions are subject to review by judiciary. तो इसमें कोई भी कानून, लॉ, एक्ट, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, अगर वो संवैधानिक नहीं है, संविधान के अनुसार नहीं है, तो फिर वो जुडिशियल रिव्यू के तहत आ जाएगा। अगला सवाल ये कहता है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही होंगे जब प्रेसिडेंट्स रूल लगेगा स्टेट में, आर्टिकल तीन सौ छप्पन। तो प्रेसिडेंट रूल जब भी लगेगा तो सबसे पहले क्या स्टेट असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी? जी नहीं, डिसॉल्व नहीं होती है, खत्म नहीं, भंग नहीं होती है, उसे सस्पेंड कर दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जा, कर दिया जाता है। फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हट जाते हैं, बिल्कुल हट, हट जाते हैं, ये स्टेटमेंट सही है। और फाइनल है डिसोल्यूशन ऑफ लोकल बॉडीज, जी नहीं, लोकल बॉडीज के साथ कुछ नहीं होता है। तो आंसर है हमारा बी वन एंड थ्री। और इसका आप देखिए उदाहरण, आप हर चीज़ करंट से इसे कोरिलेट करिए। तो अगर आपने अरुणाचल के केस के बारे में पढ़ा, पिछले साल काफ़ी चर्चा में था, बार बार अरुणाचल प्रदेश में जो प्रेसिडेंट्स रूल लागू हुआ था और उसके खिलाफ कोर्ट में भी डिसीजन आया, तो वहाँ पे आप याद कीजिए सरकार बदली, लेकिन क्या असेंबली भंग कर दी गई थी? जी नहीं, असेंबली सस्पेंडेड थी। जैसे जैसे लोगों ने पार्टी बदली, एमएलएज ने, तो दूसरी पार्टी बना ली और नई सरकार बनी। हाँ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पूरी तरह से ख़त्म हो गई थी, नई नए मिनिस्टर्स ने फिर से शपथ ली। तो ऐसा अरुणाचल में हमने देखा पिछले साल, तो ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड था थोड़ा सा, और उसको उन्होंने बेसिक से लिंक कर दिया। तो Current Affairs को लिंक किया गया है Static से। आंसर है बी वन एंड थ्री। और याद रखना कि गवर्नर एडमिनिस्टर करते हैं प्रेसिडेंट के नाम पर, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का कोई यूज़ नहीं है। Chief minister, council of ministers हट जाते हैं जब भी स्टेट इमरजेंसी या फिर प्रेसिडेंट्स रूल लागू होता है। और कौन डिसीजन लेगा? सारे गवर्नर। और वो किसके नाम पे रूल कर रहा है वहाँ पे? प्रेसिडेंट के नाम पे। अगला सवाल ये पूछता है कि इनमें से कौन सा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन का हिस्सा है? तो मानव तस्करी और बंधुआ मजदूरी, जी हाँ बिल्कुल ये राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन का पार्ट है, आर्टिकल नंबर तेईस, अनुच्छेद तेईस। और अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी ये आता है आर्टिकल सेवनटीन में, तो ये इसका पार्ट नहीं है। Protection of the interest of minorities ये भी नहीं होगा। और चौथा फैक्ट्रीज और माइंस में बाल मजदूरी, तो जी हाँ ये भी राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में आता है आर्टिकल ट्वेंटी फोर। तो आंसर है हमारा सी वन एंड फोर। यहाँ पे याद कर लीजिए, देखिए right against exploitation article twenty three, twenty four, right to equality article fourteen से लेकर अट्ठारह तक, इसी में आता है अनटचेबिलिटी, और कल्चरल एजुकेशनल राइट्स होते हैं ट्वेंटी नाइन और थर्टी। तो ये फंडामेंटल राइट्स से एक बिल्कुल सीधा सा सवाल था, और ये ऐसी चीज़ें हैं जो रात की चार बजे अगर आपको कोई उठाकर नींद में से पूछता है तो भी आपको ये पता होनी चाहिए कि कौन सा आर्टिकल किस बारे में बात करता है, अगर आप एक सीरियस सिविल सर्विस एस्पिरेंट हैं। अगला सवाल पूछ रहा है कि कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इनमें से कौन से स्टेटमेंट से बेस्ट हमें पता चलती है। तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि एक सरकार की जो कार्य होते हैं बहुत कॉम्प्लेक्स हैं, बहुत जटिल है और सबको खुश करना पॉसिबल नहीं है, तो क्या इससे सरकार की आलोचना ना हो, ये उद्देश्य है कैबिनेट फॉर्म का? जी नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं होता है। दूसरा, ये एक ऐसा तरीका है जिससे सरकार की जो कार्य करने की स्पीड है वो बढ़ जाएगी और सरकार की जिम्मेदारियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो इससे स्पीड बढ़ाने की ज़रूरत है, मे बी, देखते हैं। थर्ड ऑप्शन कहता है कि mechanism of parliamentary democracy for collective responsibility, तो ये तो बिल्कुल सही है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कैबिनेट का बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है कि इससे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है सरकार की लोगों के प्रति, जनता के प्रति। और आखिरी वाला कहता है ऑप्शन कि हेड ऑफ गवर्नमेंट को मजबूत करना और ऐसे और लोगों के ऊपर उनकी पकड़ और ज़्यादा मजबूत करना। तो क्या ये काम है कि हेड ऑफ स्टेट है उसकी जनता पे पकड़ मजबूत हो, खास करके स्टेट ऑफ डिक्लाइन ऐसे देश में जहाँ पे लगातार देश का पतन हो रहा है? जी नहीं, ये तो स्टेटमेंट गलत है। स्टेट ऑफ डिक्लाइन तो जैसे ही आया आप इसे कैंसिल कर दीजिए, ये इसका बेस्ट आंसर है। और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये कैबिनेट फॉर्म से आता है।
इनमें से कौन सा फीचर भारत के संघवाद को नहीं दर्शाता है? फेडरलिज्म का फीचर इनमें से कौन सा नहीं है? इंडिपेंडेंट जुडिशरी, बिल्कुल इंडिपेंडेंट जुडिशरी फीचर होता है, और स्टेट और सेंटर के बीच में अच्छे से वेल डिफाइंड लिस्ट बनी हुई है, union list, state list, concurrent list की कौन किस पे कानून बना सकता है, तो ये भी फीचर होता है। Federating units unequal representation in Rajya Sabha, जी हाँ, क्या उत्तर प्रदेश की राज्यसभा की सीटें सिक्किम के बराबर होंगी? नहीं, अनइक्वल होंगी, आबादी के अनुसार होंगी, तो ये भी उसका फीचर है। फाइनल है result of agreement among federating units. क्या जब भारत आज़ाद हुआ था तो अलग-अलग राज्यों ने आपस में कोई समझौता किया था कि हम एक देश बनेंगे? जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था, ये ऐसा एग्रीमेंट नहीं हुआ था कोई भी, ठीक है। तो ये इसका सीधा सा आंसर है। फोर्थ, ऐसा दूसरे देशों में कईयों में हुआ है, जैसे अमेरिका की स्थापना, याद कीजिए यूनाइटेड स्टेट्स में जब वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ तो तेरह कॉलोनीज थी, तो उन तेरह कॉलोनीज ने मिलकर ये तय किया था कि हम एक यूनाइटेड स्टेट्स बनाएंगे, ओके। तो वहाँ पे वो ट्रू फेडरेशन आप कह सकते हैं, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हुआ था। आंसर है डी। इसे प्रिंसली स्टेट के समझौतों से कंफ्यूज मत करना, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक एक प्रिंसली स्टेट को भारतीय संघ में शामिल किया था, ये उससे लेना देना इसका नहीं है, ठीक है, इससे कंफ्यूज मत होना। अगला सवाल मौलिक कर्तव्यों पे है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ पर। तो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला कह रहा है कि क्या कोई कानूनी प्रक्रिया ऐसी बताई गई है जिससे कि इन कर्तव्यों का पालन एनफोर्स किया जा सके, लोगों को मजबूर किया जा सके कानूनी रूप से कि ये आपको ड्यूटीज़ करनी है? तो जी नहीं, ऐसा कोई लेजिस्लेटिव प्रोसेस नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि मौलिक कर्तव्य लीगल ड्यूटीज़, तो कानूनी जो कर्तव्य हैं हमारे उनसे ये कोरिलेटिव है। कोरिलेटिव का मतलब है कि उनसे जुड़े हुए हैं, उनके बेसिस पे हैं। तो जी नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। इसका आंसर है नीदर वन नॉर टू, दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, दोनों के दोनों सही नहीं है। क्यों? क्योंकि पहला लेजिस्लेटिव प्रोसेस नहीं बताया है कोई भी इन फंडामेंटल ड्यूटीज़ को एनफोर्स करने के लिए, हमारे संविधान में ऐसा कुछ नहीं लिखा है। लेकिन ध्यान रखिएगा कुछ कानून बनाए गए हैं जो कि इन फंडामेंटल ड्यूटीज़ को एनफोर्स कर देते हैं, लेकिन ऐसा संविधान में कहीं नहीं लिखा गया है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल बताता हूँ आपको, prevention of insults to national honour act. तो हमारे झंडे का अपमान ना हो इसलिए 1971 में ये कानून बनाया गया। तो इसमें कई तरह की चीज़ें हैं, जैसे आप झंडे को ज़मीन पे नहीं फेंक सकते, वो कदमों में नहीं आना चाहिए। तो इससे ऑटोमेटिकली जो, जो हमारे नेशनल सिंबल्स हैं उनका हमें सम्मान करना है, तो वो फंडामेंटल ड्यूटी है, वो ऑटोमेटिकली इससे एनफोर्स हो जाएगी, है ना। लेकिन कोई कानूनी प्रक्रिया कहीं पे इस बारे में दी नहीं गई है, ठीक है। ये सरकारों की मर्जी है कि वो बनाए या ना बनाए। ऐसा ही, अ, हमारे फंडामेंटल जो राइट बना दी गई है बच्चों की पढ़ाई को लेकर, तो राइट टू एजुकेशन इससे जोड़ दिया गया है। अब माँ बाप की जिम्मेदारी है, फंडामेंटल ड्यूटी है कि वो अपने बच्चे को स्कूल भेजें। और दूसरे स्टेटमेंट में क्या प्रॉब्लम है, देखिए लीगल ड्यूटीज़, अब आपकी कानूनी कर्तव्य क्या है? लीगल ड्यूटी ये है कि अगर आप इतना पैसा कमाते हैं कि आप टैक्स के स्लैब में आए तो ये आपका आपका कर्तव्य है कि आप टैक्स सरकार को दें, ठीक है, ये आपकी लीगल ड्यूटी है। तो ये टैक्स पे करना एक लीगल ड्यूटी है, लेकिन क्या इसका फंडामेंटल ड्यूटी से कोई रिलेशन है? जी नहीं, ये कोरिलेटिव नहीं है। फंडामेंटल ड्यूटीज से इसका डायरेक्ट कोई भी कोरिलेशन नहीं होता है, ये एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है। कोरिलेटिव का मतलब मेनली ये है कि दोनों एक दूसरे से सहसंबंध नहीं है, ठीक है। तो ये भी एक एनालिटिकल टाइप का क्वेश्चन था। जब आप लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं तो आप बेसिक्स के साथ साथ थोड़ा सा उसके जो स्टार्टिंग के जो पेजेस दिए जाते हैं, किसी भी चैप्टर का जो फर्स्ट पेज होता है उसमें इस तरह की बातों का अक्सर जिक्र होगा, उसे थोड़ा ध्यान से पढ़िए। अगला सवाल है प्रियम्बल से। ये पूछता है कि इनमें से कौन सी चीज़ प्रियम्बल में नहीं बताई गई है, कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो क्या सोचने की आज़ादी है, लिबर्टी ऑफ थॉट? बिल्कुल है। इकोनॉमिक लिबर्टी देखते हैं, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन सीधा दिया हुआ है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिली हुई है। और बिलीफ, आप जो धर्म में मानना चाहते हैं, जो बिलीफ आप रखना चाहते हैं, वो आपको पूरी आज़ादी है, आप रख सकते हैं। प्रियम्बल देखिए, प्रियम्बल में ये लाइन डायरेक्ट लिखी हुई है, liberty of thought, expression and belief. तीन ऑप्शन तो आपके वहीं पे कट गए। अब ये देखिए इकोनॉमिक जस्टिस की बात करी है, ठीक है, justice, social, economic and political. तो इकोनॉमिक जस्टिस है, इकोनॉमिक लिबर्टी नहीं है, दोनों में फ़र्क है। लिबर्टी का मतलब है कि आपको इकोनॉमिकली पूरी आज़ादी है, आप जो चाहे कर सकते हैं। तो आप अगर चाहें अपने घर के बाहर आप कल दवाइयों की दुकान खोल लें और दवाई बेचना शुरू कर दें, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं। आपको फार्मास्यूटिकल लाइसेंस चाहिए, आपके पास फार्मास्यूटिकल की जो, जो भी ज़रूरतें हैं वो आपको पूरी करनी पड़ेंगी। आप चाहें कि मैं दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करना शुरू कर दूँ, चाहे आपको पता हो कि बेसिक दर्द बुखार में ये दवाई लिखी जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप दवाई प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास डॉक्टर, डॉक्टर की पढ़ाई, डॉक्टर का लाइसेंस होना ज़रूरी है, एमसीआई से आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए। तो ये इस तरह की रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो ये पूरी लिबर्टी नहीं है, थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस हैं, लेकिन हाँ इकोनॉमिक जस्टिस की बात ज़रूर करी गई है। तो इसका हमारा आंसर है इकोनॉमिक लिबर्टी। इस तरह के क्वेश्चंस आपसे तभी सॉल्व होंगे जब आपने बहुत ही अच्छे से पॉलिटी को पढ़ा है, गहराई में जाके समझा है, रटे नहीं चीज़ों को समझें, पूरा प्रियम्बल एक बार पढ़ें, उसके एक एक वर्ड का एनालिसिस करें, हर शब्द का कुछ मतलब है इस प्रियम्बल में। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी एनालिटिकल था, एनालिसिस करने वाला था। इसमें ये पूछा गया है कि डेमोक्रेसी का सबसे बेहतर गुण कब उभर कर आता है, इनमें से कौन सी स्थिति में। तो पहला ऑप्शन तब जब आम आदमी, आम महिला अपने दिमाग और चरित्र का उपयोग करते हैं डेमोक्रेसी के लिए। फिर स्ट्रेंथनिंग एग्जीक्यूटिव लीडरशिप, उसके बाद पूछ रहा है कि superior individual with dynamic dynamism and vision. तो क्या एक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा दूरदृष्टि रखता हो वो अपना पूरा दमखम लगा दे, तो क्या ये डेमोक्रेसी का सबसे उत्तम गुण है, सबसे बेहतर गुण है? तो नहीं। और फाइनल है band of dedicated party workers, तो ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा। पार्टी वर्कर्स के लिए थोड़ा ना डेमोक्रेसी बनी है, वो बेस्ट गुण कैसे, बेस्ट वर्चू कैसे हो सकता है? इसका आंसर है ए, जब एक आम आदमी, हम आम आदमी और आम महिला के ऊपर ये फैसला छोड़ते हैं कि वो किसको शासक बनाना चाहते हैं। पहले होता था यथा राजा तथा प्रजा, लेकिन डेमोक्रेसी ने उसे बना दिया है अब यथा प्रजा तथा राजा। तो ये डेमोक्रेसी का सबसे सबसे अच्छा गुण है कि जैसा समाज होगा वो ऐसे ही लोगों को चुनेगा। अगर लोगों का चरित्र अच्छा है तो अच्छा नेता चुनकर आगे जाएगा। अगर समाज का, आम आदमी का चरित्र और बुद्धि उनकी कम है तो वो अपने जैसे ही लोग चुनेंगे और आगे भेजेंगे। तो ये डेमोक्रेसी का सबसे सुपीरियर वर्चू कहा जाता है। ओके, इन चारों ऑप्शन में बेस्ट है, मतलब कहा नहीं जाता, इन चारों ऑप्शन के अंदर ही सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे लिए, बेस्ट आंसर है। अगला सवाल पूछता है कि इनमें से कौन सा पार्लियामेंट्री फॉर्म का सबसे बेस्ट एडवांटेज है, क्या उसका मेन एडवांटेज है, क्या फ़ायदा होगा पार्लियामेंट्री सिस्टम का। पहला ऑप्शन, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर इंडिपेंडेंटली काम करते हैं, तो ये इसका बेस्ट फ़ायदा तो नहीं हो सकता। आगे ऑप्शन देखते हैं, कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी और ज़्यादा एफिशिएंट सरकार होती है। तो क्या अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो वो कम एफिशिएंट है? जी नहीं, तो ये तो बिल्कुल रिजेक्ट हो गया। Executive remains responsible to legislature, जी हाँ, एग्जीक्यूटिव जब लेजिस्लेचर को जवाब देता है, लोकसभा राज्यसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सवाल पूछते हैं तो एग्जीक्यूटिव को जवाब देना पड़ता है। ये पार्लियामेंट्री फॉर्म का मेन एडवांटेज है कि ये रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनाता है। और आखिरी है head of government can not be change without election, ये तो बिल्कुल गलत है, बिना इलेक्शन के भी चेंज कर सकते हैं, पार्टी की मर्जी है। तो आप देखेंगे फिर से एक विश्लेषणात्मक सवाल है, बार बार एनालिसिस करने की ज़रूरत पड़ रही है। अगला सवाल भी वैसा ही है, इस बार पूछा गया है कि इनमें से कौन सा राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में सही रिलेशनशिप बताता है। तो rights are correlative with duties, answer यही है, पहला ही ऑप्शन है, मैं आपको बता देता हूँ, हाईलाइट कर रखा है। दूसरे ऑप्शन देखिए, rights are personal hence independent of society and duties. तो इंडिपेंडेंट तो नहीं होते हैं पूरी तरह से, समाज और आपके कर्तव्यों से रिलेटेड है राइट्स। फिर तीसरा ऑप्शन है rights not duties are important for advancement of personality. तो क्या व्यक्ति के विकास के लिए सिर्फ राइट्स इंपॉर्टेंट हैं, क्या उसके कर्तव्य इंपॉर्टेंट नहीं है? जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, दोनों ज़रूरी हैं। इसीलिए चौथा ऑप्शन भी गलत हो जाएगा कि स्टेट स्टेबल रहे, समाज स्टेबल, स्टेट स्टेबल रहे, उसके लिए भी दोनों ज़रूरी हैं, एक से काम नहीं चलेगा। तो याद रखिए rights are correlatives with duties, बचपन से आप सुनते आ रहे होंगे, दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। और ये भी याद रखिएगा कि राइट कभी भी पूरी तरह से इंडिपेंडेंट नहीं है, समाज का हिस्सा है, समाज के अनुसार राइट्स बनाई जाती हैं। याद कीजिए कई सारी फंडामेंटल राइट्स पे रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं, किसके बेसिस पे? पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ, ये कुछ मेन रिस्ट्रिक्शंस हैं।
अगला सवाल है, संविधान निर्माताओं ने इनमें से किसमें अपने दिमाग की एक झलक पेश करी है? तो mind of the makers of constitution किसमें नज़र आता है? प्रियम्बल में, फंडामेंटल राइट्स में, directive principles of state policy और फंडामेंटल ड्यूटीज़। तो वैसे देखिए, दिमाग तो सभी में लगाया है, बिना दिमाग के तो कोई भी पार्ट हमारे संविधान का नहीं बना है। आपने पढ़ा ही होगा कितनी डिटेल में एक एक चीज़ के बारे में उसकी रिस्ट्रिक्शंस बताई गई हैं, उसकी लिमिटेशंस बताई गई हैं। तो दिमाग तो हर चीज़ में है, लेकिन इनमें से बेस्ट किस में नज़र आता है? तो इसका आंसर होगा प्रियम्बल। क्यों? क्योंकि प्रियम्बल में हर चीज़ के बारे में थोड़ा-थोड़ा कहा गया है। तो जहाँ जस्टिस की बात करी गई है, हमने प्रियम्बल देखा था अभी, तो वहाँ पे पूरे संविधान की एक झलक हमें एक साथ मिल जाती है कि हमारा संविधान, उसका क्रक्स क्या है, उसका मूल क्या है, वो हमें प्रियम्बल में एक साथ दिख जाता है। तो इसका आंसर प्रियम्बल होगा। और हमारा आंसर प्रियम्बल एक और बात से फाइनलाइज होता है, वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने कई बार बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट्स में ये बात साफ कही है कि preamble is the key to open the minds of the makers of constitution, कि ये उनके दिमाग की चाबी है कि उन्होंने क्या सोचकर संविधान बनाया है, इसकी चाबी क्या है, प्रियम्बल है। तो इसीलिए इस स्टेटमेंट को हम कह सकते हैं कि ये हमारा बेसिस है। आंसर इसका क्या रहेगा? Preamble. Okay, minds of the makers of constitution. Parliament council of ministers पे कंट्रोल रखने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल करती है? एडजर्नमेंट मोशन, क्वेश्चन आवर और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन। तो इसका आंसर है तीनों। ये पार्लियामेंट की फंक्शनिंग से क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। ये लाइन डायरेक्टली लक्ष्मीकांत में लिखी गई है, parliament exercises control over ministers via question hour, discussion, adjournment motion, no confidence motion etcetera. ये पार्लियामेंट्री सिस्टम का जो चैप्टर है उसमें आपको ये लिखी हुई मिल जाएगी लाइन। तो लक्ष्मीकांत के चैप्टर्स के जो शुरुआती हिस्से हैं उन्हें थोड़ा ध्यान से पढ़िए। और एडजर्नमेंट मोशन देखिए कैसे होगा। एक्चुअली में एडजर्नमेंट मोशन बहुत ही अर्जेंट मैटर के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और उसमें हाउस की कार्यवाही रोक दी जाती है, नॉर्मल बिजनेस रुक जाता है, और ये वैसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस की तरह इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, लेकिन इसका इस्तेमाल गवर्नमेंट को सेंसर करने के लिए भी किया जाता है और इसका बहुत इस्तेमाल होता है एडजर्नमेंट मोशन, क्वेश्चन आवर और सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस। अगला सवाल पूछता है कि पार्लियामेंट के संदर्भ में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है कि प्राइवेट मेंबर बिल वो बिल हैं जिन्हें उस एमपी ने प्रपोज किया है जो इलेक्टेड नहीं है लेकिन नॉमिनेटेड है, यानी राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड जो राज्यसभा मेंबर्स होते हैं और उसके अलावा दो एंग्लो इंडियन मेंबर्स हैं लोकसभा में, उनके द्वारा लाया गया बिल प्राइवेट मेंबर बिल होता है। ये स्टेटमेंट सरासर गलत है। प्राइवेट मेंबर कौन होते हैं? जो मिनिस्टर्स नहीं है, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हिस्सा नहीं है, वो सभी एमपीज प्राइवेट मेंबर हैं, चाहे वो भाजपा के हों, कांग्रेस के हों, रूलिंग कोएलिशन के भी मेंबर्स प्राइवेट मेंबर होंगे अगर वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में नहीं है। ओके, Recently private members bill has been passed in the parliament of India for the first time in history. तो ऐसा नहीं हुआ है, फर्स्ट टाइम तो नहीं होगी कोई भी चीज़। मैंने आपको कहा है जहाँ भी एक्सट्रीम आ जाते हैं, ऑल, एवरीथिंग, फर्स्ट, तो थोड़ा ध्यान दीजिए। तो फर्स्ट टाइम नहीं हुआ है, हाँ बहुत कम होते हैं लेकिन फर्स्ट टाइम नहीं हुआ है। तो आंसर है D, neither one nor two, दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। प्राइवेट मेंबर मैंने आपको बताया वो है जो मिनिस्टर नहीं है और रूलिंग पार्टी का भी हो सकता है। आज दिन तक पार्लियामेंट में केवल 14 प्राइवेट मेंबर बिल पास हुए हैं और आखिरी बार 1970 में हुआ था। और अभी transgender persons protection of rights bill जो है ये 15वां है और ये अभी लोकसभा में लंबित है, राज्यसभा इसे पास कर चुकी है। तो इसीलिए थोड़ा चर्चा में रहा था 2017 में, 2016 में। अगला सवाल कहता है कि अगर समाज में सबको बराबरी है, राइट टू इक्वालिटी पूरी तरह से लागू हो गई है, तो फिर क्या चीज़ इनमें गायब हो जाएगी, क्या नहीं होगा, एब्सेंट क्या होगा? तो इसका सीधा सा आंसर है प्रिविलेजेस। प्रिविलेजेस मतलब विशेषाधिकार। तो अगर सब बराबर हैं तो किसी को कोई विशेषाधिकार नहीं होगा। ये सवाल सीधा सीधा आर्टिकल 14 से उठाया गया है। और देख लीजिए दूसरे ऑप्शन भी रिस्ट्रेंट, तो थोड़ा बहुत तो रिस्ट्रेंट रहेगा ना, ऐसा थोड़ा ना है कि पूरी तरह से खुला छोड़ देंगे, जो करना है कीजिए, नहीं, सरकार हमेशा रिस्ट्रेंट रखेगी किसी ना किसी तरह का अपने सिटीजन्स पे। कंपटीशन गायब हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है, कंपटीशन रहेगा। आइडियोलॉजी गायब हो जाएगी, जी नहीं। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ आर्टिकल 14 में, जो कि एक ब्रिटिश ओरिजिन का कॉन्सेप्ट है, और दूसरा क्या है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज, ये अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया है, तो ये यहाँ से आया है इक्वालिटी बिफोर लॉ। इसमें साफ लिखा हुआ है absence of any special privileges, direct line है। तो ये सिंपल और डायरेक्ट सा क्वेश्चन था प्रिविलेजेस के बारे में। अगला सवाल कह रहा है कि directive principles of state policy, इनमें कौन सा नया एडिशन हुआ था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट याद कीजिए इमरजेंसी के दौरान आया था, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन 1976 में। तो ये सारी की सारी directive principles of state policy हैं चारों। हमारा आंसर है इसमें ये वाला मैनेजमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज। तो वर्कर्स मैनेजमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज में हिस्सा ले सकते हैं, ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट लेकर आया था। दूसरे सभी भी देख लेते हैं, तो देखिए फोर्टी थ्री ए है ये वाला, तो ये ऐड हुआ था बाद में। Article 39 equal pay for equal work, ये तो शुरुआत से है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 41 कहता है right to work, education and public assistance, और 43 लिविंग वेज फॉर वर्कर्स और प्रमोशन ऑफ कॉटेज इंडस्ट्रीज। तो ये हैं सभी चार डीपीएसपी जो इस, इस क्वेश्चन में डिस्कस किए गए हैं। डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स, सारे सवाल लगभग पॉलिटी के इन्हीं से आए हैं। अगर आपने इन्हें अच्छे से पढ़ा है तो आप इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। एक और देखिए राइट्स से क्वेश्चन आया है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Rights are claims of the state against the citizen. तो क्या ये स्टेट का अधिकार है? जी नहीं, स्टेट का नहीं है ये सिटीजन्स के खिलाफ, तो ये तो बिल्कुल गलत है। Rights are privileges which are incorporated in the constitution of state, क्या ये कोई विशेषाधिकार हैं? जी नहीं। Rights are claims of the citizens against the state, ये इसका सही आंसर है। हमारा आंसर है सी।
राइट्स वो अधिकार हैं जो एक सिटीज़न को दिए गए हैं, एक आम नागरिक को दिए गए हैं सरकार के विरुद्ध में, स्टेट के विरुद्ध में, कि अगर सरकार स्टेट उसके अधिकारों का हनन करती है तो वो कोर्ट जा सकता है, जस्टिशिएबल हैं ये, इनके खिलाफ आप कोर्ट में जा सकते हैं, दरवा-, सरकार के खिलाफ आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। और लास्ट है rights are privileges of a few citizens, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है, सभी को फंडामेंटल राइट्स मिले हैं हमें। अगला सवाल, local self government can be best explained as an exercise in. तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तो भारत में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को बहुत बढ़ावा मिला है, और इससे क्या हुआ, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। तो फेडरलिज्म तो इससे नहीं बढ़ा है, फेडरलिज्म तो अलग ही चीज़ है। एडमिनिस्ट्रेटिव डेलीगेशन में भी एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज़ थोड़ी सी डेलीगेट हो गई हैं, लेकिन बेस्ट क्या है, बेस्ट आंसर हमारे लिए है डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। ये इसका सबसे मेन फीचर था, इसका उद्देश्य ही यही था, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बढ़ावा, उसको बढ़ावा देने का। तो अगला सवाल पूछ रहा है कि directive principles of state policy किस पे लिमिटेशन लगाते हैं, किसे थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करते हैं, उन पे थोड़ा सा, अ, उन पे रोक लगाते हैं, किसी तरह से उन्हें सेंसर करते हैं। तो क्या लेजिस्लेटिव के लिए होगा या एग्जीक्यूटिव के लिए होगा? जी नहीं, दोनों के लिए नहीं होता है। ठीक है, डीपीएसपी किसी भी तरह से लेजिस्लेचर के काम को लिमिट नहीं कर सकती, ना एग्जीक्यूटिव काम को कर सकती है लिमिट, क्योंकि वो नॉन जस्टिशिएबल है। ओके, तो इसका आंसर है नाइदर वन नॉर टू, दोनों पे इसका कोई लिमिटेशन नहीं है लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शन पे। तो ये थे पॉलिटी के सवाल। अब है कुछ इंटरनेशनल रिलेशंस के। तो पहला सवाल इंटरनेशनल रिलेशंस का, broad based trade and investment agreement B T I A, जो कि न्यूज़ में आता है, ये किसके बीच में है? भारत और, इसका आंसर है सीधा सा यूरोपियन यूनियन। बहुत सालों से 2007 से हम कोशिश कर रहे हैं इसको नेगोशि-, इसको नेगोशिएट करने की, और ये बार-बार न्यूज़ में आ जाता है जब भी या तो यूरोपियन यूनियन से कोई भारत आता है या फिर मोदी जी वहाँ पे जाते हैं। तो पिछले साल नरेंद्र मोदी जी वहाँ गए थे 2016 में ब्रसेल्स, तब ये फिर से बहुत न्यूज़ में रहा था कि इस पर नेगोशिएशन की कोशिश करी गई। ब्रसेल्स मार्च 2016 की इनकी विजिट थी। तो ये है हमारा ट्रेड एग्रीमेंट यूरो, ईयू के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ। अगला सवाल, trade facilitation agreement WTO Bali ministerial conference जो हुई थी 2013, उससे रिलेटेड है। तो स्टेटमेंट देखते हैं, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला, भारत ने इसे रेटिफाई कर दिया है टीएफए को, तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, भारत ने इसे 2016 में रेटिफाई कर दिया। दूसरा सवाल, TFA is part of WTO's Bali ministerial package. जी हाँ बिल्कुल, बाली में 2013 दिसंबर में मीटिंग हुई थी, वहाँ पे ये टीएफए, अ, फॉर्मुलेट किया गया था। तीसरा स्टेटमेंट कहता है TFA came into force in January 2016, ये गलत है। हमारा आंसर क्या है? 1 एंड 2 ओनली। टीएफए कब फोर्स में आया है? 2017 में, इसी साल, इसीलिए ये सवाल भी पूछा गया है। फरवरी 2017 में ये एनफोर्स फोर्स में आया था। क्यों? क्योंकि तब टू थर्ड्स कंट्री जो इसके मेंबर्स हैं, सिग्नेटरीज हैं, उन्होंने इसे रेटिफाई कर दिया। तो ये है फरवरी 2017, और भारत ने इसे रेटिफाई किया था 2016 के आई थिंक अप्रैल या मई में पिछले साल रेटिफाई किया था भारत ने। तो आंसर है हमारा ए, 1 एंड 2।
ये पेपर का आईआर का सबसे सिंपल सवाल, बार बार चाबहार का नाम आता है, न जाने कितनी बार कितनी जगह आप इसको पढ़ चुके होंगे, तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, सीधा सा आंसर मार्क कर दीजिए। India will not depend on Pakistan for access to Afghanistan and Central Asia. ठीक है, अब ऑयल प्रोड्यूसिंग अरब कंट्रीज से तो इसका कोई लेना देना ही नहीं है, हमारा डायरेक्ट वहाँ से रूट है, सी रूट मिला हुआ है हमें अरब कंट्रीज से। अफ्रीकन देशों से भी इसका कोई लेना देना नहीं है। और it will facilitate the and protect the installation of gas pipeline between Iraq and India, इससे भी इसका कोई लेना देना नहीं है। ये है चाबहार पोर्ट यहाँ पर, और इससे हमारे को अफगानिस्तान से डायरेक्ट एक्सेस है, और ऊपर जितने भी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है वहाँ से हमें ऑयल, गैस, पेट्रोलियम इनकी सप्लाई भी आराम से हो जाएगी। तो ये तो थे सवाल। अब थोड़ी सी दो, दो मिनट ज्ञान की बात सुन लो। अगर आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ है, आपने सवाल चेक किए, आपके सही आ रहे हैं, आपका स्कोर हंड्रेड से हंड्रेड टेन, हंड्रेड फाइव के अबाव है, अगर आपका स्कोर हंड्रेड से ऊपर है तो मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूँगा कि आप मेंस की तैयारी शुरू कर दीजिए। एक दो दिन का ब्रेक लीजिए, उसके बाद तैयारी में जुट जाएं। समय बर्बाद मत करना ये सोच के कि मेरे एक सौ तीस आ रहे हैं, एक सौ बीस आ रहे हैं और मैं मेंस तो फोड़ दूंगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मेंस बहुत ही अलग तरह का एग्ज़ाम है, सब्जेक्टिव है, उसमें आपको लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आगे की चुनौती बहुत कठिन है, उसकी तैयारी में जुट जाएँ। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है, आपका स्कोर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, आपको लगता है आपने जितनी मेहनत करी उतनी आपको सफलता इसमें नहीं मिली, तो you have learned your lessons, आपने ठोकर खा के सीख लिया है, तैयारी शुरू कर दीजिए। तीन छः दो हज़ार अट्ठारह ज़्यादा दूर नहीं है, तीन जून दो हज़ार अट्ठारह को दो हज़ार अट्ठारह का prelims है, अगला prelims है। केवल तीन सौ अड़तालीस दिन बचे हैं अगले prelims में। जुट जाइए और फिर से रण में उतरने की तैयारी कीजिए। Have a good day, thank you.